मगर मामा कोई वादा पूर्ण नहीं हो रहा है। अब बताइए हम लोग कैसे जिएँगे, कैसे करेंगे, आप बताइए।
मध्य प्रदेश के सीधी पेशाब कांड के पीड़ित आदिवासी दशमत रावत और उनका परिवार मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान पर वादा खिलाफी का आरोप लगा रहा है। दशमत ने कहा, हर वक्त पुलिस के पहरे के कारण वह पिछले तीन महीनों से मजदूरी पर नहीं जा सका है। जो पैसा राहत के तौर पर सरकार ने दिया था वह भी मकान निर्माण में खर्च हो चुका है। बावजूद इसके मकान का निर्माण पूरा नहीं हो पाया है। दशमत ने कहा कि अब उनका परिवार उधार पैसों की व्यवस्था कर अपना घर खर्च चला रहा है। उनके पास अब खाने तक को पैसे नहीं हैं। sidhi peshab kand की घटना के तीन महीने बाद the mooknayak की टीम ने सीएम के द्वारा दशमत से किए गए वादों की पड़ताल की है। हम यह देखना चाहते थे आखिर सरकार के द्वारा आदिवासी दशमत रावत को दिए गए राहत से वह कितना संतुष्ट है, क्या उनसे किए गए वादे पूरे हो पाए हैं। इन्हीं सवालों के जवाब ढूंढने हमारी टीम सीधी के कुबरी गांव पहुंची। इस वक्त हम सीधी जिले के कुबरी करौंदी गांव में पहुंचे हुए हैं और ये दशमत रावत का घर है जो sidhi peshab kand के पीड़ित हैं। देखिए आप जिस तरह से सरकार ने दशमत रावत को घर बनाने के लिए साढ़े छः लाख रुपए दिए थे, लेकिन घर का काम अब अधूरा पड़ा हुआ है। कारण है पैसा का खत्म हो जाना। दशमत रावत कहते हैं कि अब जो सरकार के द्वारा जो राहत राशि दी गई थी वो खत्म हो गई है और मकान का काम अधूरा पड़ा है। अब उनको घर चलाने में काफ़ी दिक्कत आ रही है, तो मकान का काम वे कहाँ से और कैसे कराएंगे। दशमत का ये भी आरोप है कि जो सरकार ने जो वादे किए थे, मुख्यमंत्री ने जो वादे किए थे, उन वादों को नहीं निभाया है और उनके घर पर पुलिस का पहरा है, जिस कारण से वो कहीं भी मजदूरी करने भी नहीं जा पा रहे हैं। फिलहाल इस मामले को लेकर दशमत रावत ने कई सवाल उठाए हैं, लेकिन ये बात भी एक गौर करने वाली है कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने जिस तरह से सीएम हाउस पर दशमत रावत को बुलाकर पैर धोकर माफ़ी मांगी थी, उनका सम्मान किया था और उन्हें अपना दोस्त बताया था, लेकिन अब दशमत रावत का फ़ोन मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान नहीं उठा रहे हैं।
हमारी टीम यहां आदिवासी बस्ती में पहुंची जहां दशमत रहते हैं। दशमत घर के बाहर ही बैठे हुए थे। मकान का काम अधूरा पड़ा था। हमने पूछा मकान कब तक बनेगा? दशमत का जवाब था पैसा खत्म हो गया है। ऑफ कैमरा दशमत की आंखों में आंसू थे। वह कह रहे थे कि मुख्यमंत्री फ़ोन नहीं उठाते, पुलिस घर से बाहर मजदूरी करने नहीं जाने देती। मकान बने
सर ज़्यादा नहीं देते, साढ़े छः लाख दिए थे, साढ़े छः लाख में रुपये दिए थे। अब चार महीने चार महीने से सीएम साहब पुलिस भी लगा दिए हैं। उसी पैसा से मैं घर भी बनवा रहा हूँ, टैंक भी अस्सी लाख का टैंक बनवाया हूँ, बाकी उसमें लगा है तो उसी पैसा से हम खा रहे हैं। हमारे पास परिवार है, पाँच हम लोग हैं, उसी से हम खा रहे हैं, उसी से जी रहे हैं। हम हमारे पास अब पैसा नहीं है, हम इसी के मारा दूसरे पार्टी के ज्वाइन कर रहे हैं। जी भी हम पार्टी कर रहे हैं भीम आर्मी जिंदाबाद।
कौन सी कौन सी पार्टी ज्वाइन कर रहे
हमारी जी जो हमारा वो करेगा उसी के मैं चुनूंगा ना। ये मामा हमके भूल गए तो हम भी भूल गए हैं मामा को।
हैं? मुख्यमंत्री ने कहा था कि आप तो उनके सुदामा हैं, दोस्त हैं,
तो सुदामा अब बताए नहीं, उसी दिन दस दिन के सुदामा माने रहे, दस दिन के बाद अब सुदामा कहाँ चले गए? का पूछी न उनका सीएम पीए सभी हैं, का पूछी दसवां तुम कैसे जी रहे हो, कैसे खा पी रहे हो, ये बताओ। जो हमको देगा उसी का नाम मैं नाम लूँगा। कुछ नहीं, मजदूरी कहाँ कर पा रहे हैं, चार चार पुलिस ही टाइम लगी है घर पे हमारे। हम मैदान जाते हैं तो भी पुलिस, पेशाब करने जाते हैं तभी पुलिस, सोने जाते हैं तभी पुलिस नहीं टाइम हमारे पास गेट पे रहती है। जी।
तो क्या पुलिस को हटवाना चाहते हैं, क्या चाहते हैं आप?
पुलिस हटेगी ज़रूर, मगर अठारह तारीख के हटेगी, एसपी साहब का आदेश है।
हमारे सामने ही कई बार दशमत रावत ने सीएम को फ़ोन लगाए, लेकिन रिंग जाने के बाद फ़ोन काट दिया गया। अब दशमत आरोप लगा रहे हैं कि मुख्यमंत्री जो उन्हें अपना दोस्त बता रहे थे, अब उनका फ़ोन तक नहीं उठा रहे हैं। अब क्या आप की मांग है, आप क्या चाहते हैं?
हमारी मांग है कि हमारी नौकरी जो हमारे सदस्य हैं उनको सबको मिल जाए बस। जी।
दरअसल जुलाई 2023 में सोशल मीडिया पर एक वीडियो तेजी से वायरल हुआ था। वीडियो में सीधी जिले के कुबरी गांव का भाजपा पदाधिकारी प्रवेश शुक्ला नशे में धुत होकर आदिवासी दशमत रावत के चेहरे पर पेशाब करता दिख रहा है। वीडियो के वायरल होते ही सीएम शिवराज सिंह ने कलेक्टर एसपी को तुरंत कार्रवाई के निर्देश दिए थे। सरकार के निर्देश के बाद प्रशासन ने तुरंत एनएसए और एट्रोसिटी का मामला प्रवेश शुक्ला के खिलाफ दर्ज कर उसे जेल भेज दिया था।
इधर आरोपी प्रवेश शुक्ला के घर बुलडोजर चलाकर मकान के अवैध हिस्से गिरा दिए गए थे। मुख्यमंत्री के निर्देश पर प्रशासन ने रातों रात दशमत को सीधी से 600 किलोमीटर दूर राजधानी भोपाल लेकर पहुंचे थे। 6 जुलाई को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह ने आदिवासी दशमत के पैर धोए और माफी मांगते हुए सम्मान किया था। इसके बाद सीएम ने दशमत के साथ नाश्ता किया। इसी दौरान बात करते हुए दशमत से कहा कि मैं घटना से आहत हूँ, तुम मेरे लिए सुदामा हो, गरीब ही भगवान का रूप होता है। सीएम ने दशमत से कहा कि मकान बनवाने की व्यवस्था करते हैं, अब अपन दोस्त बन गए हैं, मिलता रहूंगा, संपर्क में रहेंगे।
हाँ अब कथ लेटरिंग अपने पैसा से बनवान नल बोर में पैसा लाग लेबरन पैसा देन में चार महीना बैठ के खैला हन दवाई कराइला हन हुमा लड़कन को पढ़ाई देला हन। अब यही परेशानी है मनई काम धंधा कराइल का मौका ही नहीं मिलल है।
क्यों नहीं मिल रहा मौका काम करने का?
तो पुलिस लगी है तो उनका अब कहाँ छोड़ के जाए जाए तो नहीं देते कि घरे रहा।
तो मकान अधूरा बना हुआ है,
हाँ तब छपाई परी है पूरा छपाई है।
तो पैसा है अब नहीं है, पैसा खत्म हो गया।
अब नहीं आए। अब जौन हो गया होई बीस पच्चीस है मनई काढ़ का नून तेल चलावला है।
अच्छा,
हाँ।
मतलब खाने की भी दिक्कत आ रही,
हाँ अब अब खाए की दिक्कत यह है कि नहीं नून तेल का अब भाई आज के महंगाई में अपने ले जीते न इतना पैसा का है कुछ ना होए।
मजदूरी मिल नहीं रही है।
हाँ जिसे मतलब तो मजदूरी मनई कई के खा जियत है साल डेढ़ साल डेढ़।
इधर दशमत की पत्नी आशा का कहना है कि अब उनको कोई देखने नहीं आ रहा है। जिस तरह से sidhi peshab kand के बाद लगातार उनके घर पर लोगों का हुजूम रहता था, मुख्यमंत्री ने तमाम उनसे वादे किए थे, लेकिन अब उन्हें देखने के लिए कोई नहीं आ रहा है और जो वादे किए गए थे उन वादों पर भी अमल नहीं किया गया।
मकान का काम इनका कहना है कि पैसा ख़त्म हो चुका है तो मकान अधूरा पड़ गया, नहीं पूरा हो पा रहा है। पुलिस लगी है तो उनको दिक्कत है, खर्चा पानी कैसे चले बताइए। पहले साढ़े छः लाख रुपए मिली है तो उनका कैसे रोजी रोटी चले। पाँच पाँच परिवार हैं, उनका भी भरण पोषण लगता है खाने पीने का, उनको दिक्कत आ रही है।
मजदूरी करने नहीं जाने दे।
मजदूरी करने नहीं जा पा रहे हैं, कहीं भी जाते भी हैं तो वह पुलिस जाती है तो उठा लाती है।
dashmat rawat और उसके परिवार की बात सुनकर हम आरोपी प्रवेश शुक्ला के घर पहुंचे। इधर प्रवेश शुक्ला के घर उसके मकान की मरम्मत का काम चल रहा था। प्रवेश शुक्ला के पिता रमाकांत शुक्ला ने कैमरे पे आने से मना कर दिया, लेकिन उन्होंने बताया कि इस मकान के निर्माण कार्य के लिए अखिल भारतीय ब्राह्मण महासभा ने करीब छः लाख रुपए की आर्थिक मदद दी है।
sidhi peshab kand के आरोपी प्रवेश शुक्ला के मकान को प्रशासन ने बुलडोजर चला करके गिरा दिया था। इस मकान के अवैध हिस्से तोड़े गए थे। आप मेरे पीछे देख रहे हैं, इस वक्त हम कुबरी गांव में मौजूद हैं और ये प्रवेश शुक्ला का घर आप मेरे पीछे तस्वीरों में देख रहे होंगे। इस आ, मकान का जो है नवनिर्माण कराया गया है, मरम्मत कराई गई है और प्रवेश शुक्ला के जो पिता हैं उन्होंने कैमरे पे आने से आ, कुछ भी कहने से मना कर दिया है। फ़िलहाल उन्होंने ये कहा है कि आ, जो मकान है वो अखिल भारतीय ब्राह्मण महासभा के सहयोग से और जो समाज के लोग हैं उनकी आर्थिक मदद से इस मकान के जो मरम्मत का काम है वो पूरा हो पाया है। फ़िलहाल जो आरोप प्रवेश शुक्ला पर लगाए गए थे, एनएसए की कार्रवाई की गई थी, एट्रोसिटी की कार्रवाई की गई थी, इन तमाम जो है धाराओं में, तमाम प्रकरणों में प्रवेश शुक्ला को जमानत दे दी गई है। फ़िलहाल जो प्रवेश शुक्ला हैं वो जेल से बाहर हैं। sidhi peshab kand के सामने आने के बाद जिस तरह संवेदनशीलता से मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने दशमत रावत को राहत देने की बात की थी, लेकिन अब दशमत रावत मुख्यमंत्री शिवराज पर आरोप लगाकर वादा खिलाफी की बात कर रहे हैं। अब देखना होगा क्या इस मामले के सामने आने के बाद क्या फिर एक बार मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान दशमत से मुलाकात करेंगे या उनसे किए गए वादों को पूरा किया जाएगा या फिर चुनावी वादे समझकर उनको भुला दिया जाएगा। The mooknayak के लिए सीधी से Ankit Pachauri की रिपोर्ट।